आदमी जब चाल बनाता है ना सतगुरु को तभी पता होता है कि अब ये चाल चलने वाला है, कहीं बुलेखे में ना कोई रह जाए। लेकिन मालिक का पर्दा मंजूर होता है, वो सबको हाँ जी ठीक है जी बढ़िया जी। आप यकीन नहीं करेंगे, लोग संतों को भी डराते हैं, बड़ी बड़ी योजनाएं बना के, बड़े बड़े तरीके आजमा के, पर संतों का मालिक से प्यार है, सारी रियायत से प्यार है, उनको किसी से क्या लेना देना है, वो तो सबसे प्यार करते हैं। जो कोई सेवा में चलेगा उससे बेहद प्यार करते हैं, जो सेवा में नहीं चलता उससे भी प्यार करते हैं, जो उनको गाली देता उससे भी प्यार करते हैं। तो संतों को किसी से क्या बैर विरोध है। पर लोग आजकल बड़े शातिर हैं, बड़ा शातिर दिमाग है, चालें चल के ये बात ठीक रहेगी, वो ठीक रहेगी, फलां ठीक रहेगी, क्या प्लानिंग होती है, क्या मास्टर माइंड होते हैं। हैरानी होती है देख देख के कि वाह भाई वाह, क्या गजब का दिमाग पाया है। पर पाया है सुमरण के लिए, पाया है सतगुरु परमात्मा को पाने के लिए। पर जब मन का फतूर सवार हो जाए ना, सारा एम, सारा लक्ष्य, निशाना आदमी भूल जाता है, तब तो और और तरफ ध्यान जाता है, नहीं ऐसे नहीं यार, ऐसे कर लें। फकीरों को क्या पता चलता है, झूठ बोल दो, मीठी चाशनी चढ़ा दो ऊपर, बस बात खत्म। ये नहीं पता एडा भोला खसम नहीं जेड़ा मगर चलित्र ना जाने। खसम गुरु साहबानों ने परमात्मा को कहा है, अल्लाह राम को कहा है, जो हर दिल को खस्ता कर देता है। एडा भोला खसम नहीं जेड़ा मगर चलित्र ना जाने, ਇਹਦੇ घर विच ओही बस सकदी जिहड़ी सब चतराइयां भुल जावे। यहाँ चतर चलाकी नहीं चलती, यहाँ कोई प्लानिंग नहीं चलती, यहाँ वो चीजें नहीं होती रूहानियत में। जो चलाता है फकीरों को क्या लेना, वो तो हाँ करते रहेंगे, लेकिन आने वाली जिंदगी में भयानक तरीके से उसे भोगना पड़ता है। ये हकीकत है, ये सच्चाई है। तो इस कलयुग में क्या क्या नहीं बोलते लोग, हम किसी का कोई पर्दा नहीं उठाते, लेकिन सत्संग का असर नहीं उन पे होता, देखे दुख जरूर आता है। इस सत्संग में क्या समझाया जाता है, सुमन करो, निंदा से बचो, बुराइयों से बचो, मन की चालों से बचो। आज हमने सुनाया, 2 घंटे बाद बुराई की बुराई, वैसे का वैसा। सत्संग से उठता जाता है और यूं पल्ला झाड़ता है, ऐसे लगता है सारा सुना सुना ही झाड़ गया, अभी यहीं छोड़ रहा हूँ, अब तो मैं वो करूंगा जो मेरे मन में आएगा। बड़ी हैरानी होती है भाई, इस ढीठ को कोई शर्म ही नहीं, इसका मन किसी तरह से काबू ही नहीं आता। और आए भी कैसे, कभी सुमन किया हो तो ना सिर जोड़ जोड़ सारा दिन निंदा चुगली करना, एक दूसरे की कानाफूसी करना, बेकार की बातें करना, सारा दिन ये काम करते रहना जिससे कुछ मिलता ही नहीं। नशा करता आदमी, नशा आता है तो करता है, और निंदा चुगली या किसी की बुराई करने से क्या मिलता है? किसी को मिला कुछ? कभी नहीं मिलता। कोई नशा नहीं है फिर भी लगा रहता है। हम एक बार स्कूल कॉलेज में गए और वहां बच्चियां थी और हमने कहा बेटा आप सिमरन किया करो। बच्चे कहने लगे पिताजी आप एक कोई चीज छुड़वा दो हमसे, कोई बुरी आदत। हमने कहा पक्की बात? कहते हाँ। हमने ठीक है, चुगली निंदा करनी छोड़ दो। तो बच्चे कहते ठीक है। एक बच्चा कुछ ठीक था छोटा सा, रोने लगा। हमने कहा बेटा रो क्यों रहे हो? आप भी ध्यान से सुनना। बच्चा कहने लगा पिताजी अगर चुगली निंदा छोड़ देंगे तो करेंगे क्या?
आप सोच के देखो, अगर चुगली निंदा छोड़ दो क्या करोगे? आप सोच लो, चलो यार दोस्तों बैठ के सोच लो, वो चीज निकाल दो, बाकी क्या रह गया? कौन सी बातें करते हो आप? 80-90% तो यही रगड़ा रगड़ी चलती रहती है, टांग खिंचाई, ये से प्लानिंग वैसे प्लानिंग, ये वो। तो भाई इससे कुछ मिलने वाला नहीं। करनी है इससे 10% ही अल्लाह राम की चर्चा कर लिया करो। जो करते हैं उनका घर भी सुखी, परिवार भी सुखी और कुलें भी जरूर सुखी रहती हैं। इसलिए मालिक की चर्चा करनी चाहिए। जब भी बैठो मालिक की चर्चा करो। अपने सतगुरु अल्लाह राम को ना भूलो जिसने सब कुछ दिया है। जो राई से पहाड़ बना देता है तो पहाड़ को राई बनाने में भी देर नहीं लगती। ये मत भूलो, सारी प्लानिंगें दरी दराई रह जाती है मन की जब उसकी मर्जी होती है। सो इसलिए आदमी को इतना अहंकार अच्छा नहीं, अपनी अकल पे अपनी चतुराई पे करना चाहिए। संग शातिर इंसान का करो ही ना, नेक इंसान का करो और सत्संग करो, फिर तो कहना ही क्या है। पर आपसे गुजारिश है, सत्संग में आके बैठ गए, आंखें मीट के नींद ले ली, खुराटे मार लिए या सुन लिया और अमल नहीं किया तो बहुत रेयर फल मिलता है, मिलता है लेकिन बहुत कम, वो फल नहीं मिलता जो मिलना चाहिए। इसलिए घर से परेशानियां बेचैनियां, दिलो दिमाग से परेशानियां बेचैनियां दूर नहीं होती। तो सत्संग जब सुनते हो एक चित एक मन होके सुना करो, यानी आत्मा का और मन का ख्याल एकत्रित करके, कंसंट्रेट बना के, एकाग्रता ला के सत्संग सुनो और फिर अमल करना सीखो कि हाँ भाई अमल करना है। पीर फकीर जो बात कहते हैं सुन के उस पर चलना है। अगर आप सुन के चलोगे तो यकीनन मालिक की दया में रहमत के काबिल बनोगे।